Hello everyone, welcome to Trending Economics। इस वीडियो में हम समझेंगे लाइसेंस फीस क्या होता है, जिसको इंग्लिश में लाइसेंस फीस ही बोला जाता है, और ये एडमिनिस्ट्रेटिव रेवेन्यूज़ का ही एक पार्ट होता है, प्रशासनिक आय का ही पार्ट होता है, ठीक है, जो सरकार को प्राप्त होता है। आइए हम समझते हैं। देखिए, लाइसेंस फीस होता क्या है। लाइसेंस फीस सरकार को उन अवस्थाओं में प्राप्त होती है जब सरकार खुद कोई कार्य या सेवा ना करके अन्य व्यक्ति को कार्य करने की अनुमति प्रदान करता है या कार्य अथवा सेवा करने का अधिकार सौंप देता है। तो सरकार कई सारे काम खुद नहीं करती है, ठीक है। कई सारे लोगों से कहती है भैया आओ कुछ हमें फीस दो और ये कार्य तुम कर सकते हो, ठीक है। वो जो फीस देता है ना, उसी को लाइसेंस फीस कर कहते हैं, और सरकार फिर एक लाइसेंस दे देती है ताकि कोई घोटालेबाजी ना करने पाए, है ना। जिसको लाइसेंस दिया गया है उस कार्य के लिए वही कर पाए, कोई दूसरा ना कर पाए, ठीक है। इसी को लाइसेंस फीस कहा जाता है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, लाइसेंस देने से ये मतलब नहीं हुआ कि अब कुछ भी काम वो कर ले, है ना, चाहे गलत काम करे चाहे कैसा भी काम करे, है ना। लाइसेंस फीस की विशेषताओं में सरकारी नियमन और नियंत्रण का अंश भी होता है, यानी लाइसेंस दे तो दिया, कंट्रोल भी सरकार का होता है। अगर कोई गलत काम करेगा तो समझ लीजिए उस पर कंट्रोल सरकार का रहता है, ठीक है, उसको मना करेगी, पेनाल्टी लगाएगी, ठीक है, जुर्माना लगा सकती है, ठीक है, इसलिए सही काम करना होगा। उदाहरण के तौर पर देखिए, दवाई की बिक्री करने की अनुमति प्राप्त करने के लिए दी जाने वाली लाइसेंस फीस। तो जो दवाई वाला सेक्टर होता है, मेडिसिन वाला, ठीक है, उसके लिए लाइसेंस जारी किया जाता है, आप जानते हैं, ऐसे शराब वगैरह, लीकर वगैरह जो हो गया है ना, तो इसके लिए सरकार लाइसेंस जारी करती है, खुद ना काम करके कोई दूसरा व्यक्ति काम कर रहा है, उसको दिया जा रहा है काम करने का अधिकार, तो अब वो क्या करेगा, वो लाइसेंस फीस देगा, तभी उस काम को वो कर सकता है। तो इसी को लाइसेंस फीस कहा जाता है।